हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक रहेगा कैलेंडर। आज हम कैलेंडर के बारे में पढ़ेंगे। तो कैलेंडर का जो टॉपिक है ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये लोअर क्लासेस से लेकर हायर क्लासेस तक चलता रहता है। और जो ये कैलेंडर से जो रिलेटेड जो भी बेसिक कंसेप्ट है, मैं बिल्कुल बेसिक से आपको करवाने जा रही हूँ। एंड I hope आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो बड़े ध्यान से समझिएगा। तो आपकी नॉलेज के लिए पहले बता दूँ कि जो ये कैलेंडर है ये किसके बेस पे इसका नेम पड़ा है कि एक साइंटिस्ट था जिसका नेम के पीछे कैलेंडर लगता था और उसी के न, उसी ने इसको बनाया था, तो उसी के नाम के पीछे इसका जो नाम है वो क्या पड़ गया, कैलेंडर पड़ गया। तो कैलेंडर के टॉपिक को देखते ही, इसका नाम सुनते ही आपके माइंड में एक चार्ट सा आ जाता होगा जिसमें डेज होते हैं, मंथ्स होते हैं। तो आज हम बात करेंगे मंथ्स की। जैसे एक तरफ हमने मंथ्स लिख लिए हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। एक तरफ लिख लिया हमने नंबर ऑफ डेज। तो बिल्कुल बेसिक से ही, बिल्कुल एक ट्रिक से मैं आपको बताऊंगी कि हम नंबर ऑफ डेज कैसे बताएं कि एक मंथ में कितने डेज होते हैं। तो देखिए, अब इसमें हम इस ट्रिक का यूज करेंगे। देखो, ये मैंने अपने जो है ये अपने दोनों हैंड होते हैं। अच्छा, इसमें एक तो देखो बेटा, एक तो ये उभरा हुआ पार्ट है और एक नीचे गड्ढा सा बना हुआ है अपने दोनों हाथों में। देखो ऐसे सबके में ही है। तो ये ये जो है, ये उभरा हुआ पार्ट जो है, यहाँ से जैसे जनवरी से स्टार्ट करेंगे तो जो उभरा हुआ पार्ट है उसमें तो उस मंथ में तो लेंगे हम थर्टी वन डेज, और जो नीचे का जो पार्ट है इसमें हम लेंगे थर्टी डेज। एक एक्सेप्शन केस है फरवरी का, वो मैं बताऊंगी कैसे क्या है। तो जो उभरा हुआ पार्ट है, जो ऊपर उठा हुआ है हमारे हाथ का, उसमें नंबर ऑफ डेज कितने होंगे, थर्टी वन, और जो नीचे वाला है उसमें कितने होंगे, थर्टी। समझ आया? अब जैसे जनवरी है तो जनवरी यहाँ से ये उठा हुआ पार्ट है, तो इसमें जो नंबर ऑफ डेज हैं वो कितने लिख देंगे हम, थर्टी वन। इसमें कितना लिख दिया बेटा हमने, थर्टी वन। अब फरवरी, फरवरी नीचे एक पार्ट है, तो इसमें फरवरी में बेटा या तो ट्वेंटी एट डेज होते हैं या ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। तो हमने लिख दिया ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन। मैं बताऊँगी आपको आगे कि ट्वेंटी एट कब होते हैं और ट्वेंटी नाइन कब होते हैं। अब है मार्च, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, ये ऊपर का पार्ट है बेटा, तो इसमें कितने डेज होंगे? थर्टी वन, तो इसमें क्या राइट कर देंगे हम? थर्टी वन। फिर अप्रैल, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल नीचे है, तो इसमें कितने लिख देंगे हम? थर्टी। इसमें नंबर ऑफ डेज कितने लिख देंगे बेटा? थर्टी। फिर मई, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, फिर ऊपर आ गया पार्ट, तो इसमें कितने होंगे? थर्टी वन, मई आ गया। फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और ये जून, ये नीचे आ गया ये, तो इसमें कितने हो जाएँगे? थर्टी। इसमें कितने हो जाएँगे? थर्टी। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई फिर से क्या आ गया? ऊपर आ गया, तो जुलाई में कितने होंगे? थर्टी वन। अब जुलाई होगी, फिर उसके बाद अगस्त। अब अगस्त में देखो, अगस्त इस हैंड की खत्म हो गए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे अगस्त, तो ये उभरा हुआ पार्ट है, तो इनमें आपने बड़ा ध्यान देना है कि जो जुलाई है और अगस्त है, इनमें दोनों में कितने डेज होंगे? थर्टी वन होंगे। तो जो हमारा ये था कौन सा मंथ? जुलाई। जुलाई में भी यहाँ पे खत्म हुआ था, उभरा हुआ भाग था अपना, और ये ये भी ये भी ऊपर वाला पार्ट है, तो इसमें भी कितने होंगे? थर्टी वन डेज होंगे। अगस्त में भी कितने डेज होंगे बेटा? थर्टी वन। फिर सितंबर, अगस्त आ गया यहाँ पर, फिर सितंबर नीचे गया तो कितने हो जाएँगे? थर्टी। सितंबर, फिर क्या आ गया? अक्टूबर, फिर ऊपर आ गया ये, तो अक्टूबर में कितने हो जाएँगे? थर्टी वन। अक्टूबर, फिर नवंबर, फिर नीचे आ गया, नवंबर में कितने हो जाएँगे? थर्टी। और दिसंबर फिर ऊपर आ गया, तो दिसंबर में कितने हो जाएँगे? थर्टी वन। तो समझ में आया? इस ट्रिक से आप बहुत ही इजी वे से कर सकते हो कि इन ट्रिक का जो फिर से रिपीट कर रही हूँ, जो जो अपना पार्ट ये हाथों में ऊपर उठा हुआ है ये थर्टी वन डेज का होता है, और जो नीचे का जो पार्ट है वो कितने का होता है, जो नीचे जो ये नीचे गड्ढा सा बना हुआ है ये इस मंथ को कितना लेंगे हम? थर्टी डेज का। और ये मैं आगे एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि फरवरी ट्वेंटी एट की कब होती है, ट्वेंटी नाइन की कब होती है। हमने अपने हैंड्स का यूज करके बताया कि भाई एक मंथ में कितने डेज होते हैं। अब एक ईयर, अब एक ईयर में मंथ कितने होते हैं बेटा? ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। अब एक ईयर में मंथ्स कितने होते हैं? ट्वेल्व मंथ होते हैं। तो इसमें हम करते हैं जो ईयर है ये कितने टाइप का होता है। अब ईयर के दो टाइप होते हैं, एक तो कहते हैं हम सिंपल ईयर, क्या कहते हैं हम? सिंपल ईयर, और एक कहते हैं हम लीप ईयर, क्या कहते हैं? लीप ईयर। सिंपल ईयर और एक क्या हो गया? लीप ईयर। जो सिंपल ईयर है उसमें नंबर ऑफ डेज, टोटल जो डेज हैं ये होते हैं कितने? 365। कितने होते हैं? 365। जो सिंपल ईयर है उसमें टोटल जो डेज होते हैं वो कितने होते हैं? 365। और जो लीप ईयर है उसमें टोटल डेज, एक दिन का फर्क होता है बेटा बस, टोटल डेज, टोटल डेज होते हैं 366। 366 किसमें होते हैं? लीप ईयर में। अब बात आती है कि हमें कैसे पता चले कि ये सिंपल ईयर है या लीप ईयर है। तो देखो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने ले लिया कि भाई 2022, 2022 जो अभी चल रहा है ये लीप ईयर है या नहीं। तो लीप ईयर चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, हम 4 का डिवाइड लगाते हैं। किसका डिवाइड लगाते हैं? 4 का, कि जो भी सन दे रखा है, जैसे ये 2022 है, अब इसको डिवाइड करेंगे हम किससे डिवाइड करेंगे? 4 से डिवाइड करेंगे। अगर 4 से कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, मतलब रिमाइंडर 0 बचता है, तो इसका मतलब तो ये लीप ईयर है, अदरवाइज नहीं है। तो देखो 4 5 जा कितना आ जाएगा? 20 आ जाएगा। क्या आएगा? 4 5 जा 20, ये माइनस क्या 0, ये 2 लेंगे यहाँ, ये ना जाने की 0 लगा दी, फिर 2 लेके आएँगे नीचे, और 4 5 जा कितना हो जाएगा? 20, 4 5 जा 20, तो ये कितने बच गए हमारे पास? 2 बच गए। तो ये जो रिमाइंडर है क्या 0 है? नहीं है। तो इसका मतलब ये जो है ये लीप ईयर नहीं है, ये क्या है? ये लीप ईयर नहीं है। कौन सा? 2022। अगर ये 4 से कंप्लीट डिवाइड हो जाता तो इसमें क्या होता है कि ये लीप ईयर था, अब ये लीप ईयर नहीं है, क्रॉस लगा दिया मैंने, ये 2022 लीप ईयर नहीं है। तो इसको हम लीप ईयर को कैसे चेक करेंगे कि जो भी सन दे रखा है उसको डिवाइड करेंगे हम किससे? 4 से। अगर 4 से कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, मीन अगर रिमाइंडर 0 हो जाता है तो इसमें क्या होता है? लीप ईयर है, अगर नहीं है तो ये लीप ईयर नहीं होता। अब जैसे हमने मंथ्स में जब नंबर ऑफ डेज किए तो उसमें जब हम ट्रिक का यूज कर रहे थे तो हम कोई ले रहे थे 31 का और कोई मंथ बता रहे थे 30 डेज का बता रहे थे ट्रिक का यूज करते हुए। अब इसमें हमने फरवरी में लिखे थे 28 या 29, क्या लिखे थे? 28 या 29। तो अगर बेटा लीप ईयर है, क्या है? लीप ईयर है, तो जो फरवरी का जो महीना होगा वो कितने दिन का होगा? 29 डेज का। किस, कितने डेज का होगा? 29 डेज का होगा। कब? जब लीप ईयर होगा। और अगर ये लीप ईयर नहीं है, नॉन लीप ईयर या सिंपल ईयर कह दो, नॉन लीप ईयर, नो लीप ईयर तो नो लीप ईयर जो है या सिंपल ईयर, और लिख दो सिंपल ईयर, इसमें जो फरवरी है वो कितने दिन की होगी? ट्वेंटी एट डेज़ की होगी। कितने डेज़ की होगी बेटा? ट्वेंटी एट डेज़ की। इस तरह हम और भी एग्जाम्पल लेके चेक कर सकते हैं कि लीप ईयर है या नहीं है। तो हम नेक्स्ट सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं। इसमें अगर हमें चेक करना हो कि भाई 2020 लीप ईयर था या नहीं, तो लीप ईयर के लिए मैंने क्या बताया है, फोर का डिवाइड लगाएँगे। किसका डिवाइड लगाएँगे? फोर का डिवाइड लगाएँगे। अगर फोर से कंप्लीट डिवाइड होगा तो लीप ईयर है। तो फोर से डिवाइड करो, देखो फोर फाइव जा कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, माइनस करेंगे जीरो, ये टू लेंगे, ये न जाने के जीरो आ जाएगी, ये ट्वेंटी हो गया, और फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये कितना रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो। इसका मतलब ये लीप ईयर है। ये टू थाउजेंड ट्वेंटी जो जा चुका, ये हमारा लीप ईयर था, ये लीप ईयर है कितना, टू थाउजेंड ट्वेंटी। अब एक मैं पॉइंट आपको और बताना चाहूंगी, ये तो जैसे सीधे सन दे रखे हैं, अगर हमारे पास सेंचुरी दे रखी हो, जैसे एग्जाम्पल नंबर तीन लेते हैं, अगर हमारे पास ये दे रखा हो कि भाई सिक्सटीन हंड्रेड, ये सेंचुरी की ये, ये जो है इसमें जो ईयर था वो लीप ईयर है या नहीं, अगर इसमें चेक करना हो तो सेंचुरी को चेक करने के लिए बेटा हम क्या करेंगे, फोर हंड्रेड का डिवाइड लगाएंगे। किसका डिवाइड लगाएंगे, फोर हंड्रेड का। दो, दो जीरो से दो जीरो क्या हो गए, कट हो गए, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, या इस तरह से डिवाइड कर लो या सीधा ऐसे डिवाइड कर लें। तो इसमें, इसमें जो ईयर है ये किसका है, इस सिक्सटीन हंड्रेड में जो ईयर था वो कितना था, लीप ईयर था। इसमें सेंचुरी के लिए किसका डिवाइड लगाएंगे हम, फोर हंड्रेड का डिवाइड लगाएंगे। किसका डिवाइड लगाएंगे, फोर हंड्रेड का। अगर हमें ये चेक करना हो, जैसे सेवनटीन हंड्रेड का चेक करना हो, फोर्थ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे सेवनटीन हंड्रेड है, इसमें चेक करना हो कि ईयर लीप ईयर था या नहीं, तो देखो सेवनटीन हंड्रेड को अगर फोर हंड्रेड का डिवाइड लगाएंगे तो दो जीरो से दो जीरो क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, और फोर से सेवनटीन जो है कंप्लीट डिवाइड नहीं होगा, तो ये क्या था, नॉन लीप ईयर हो जाएगा। क्या होगा, नॉन लीप ईयर। तो इस तरह से अगर सेंचुरी को चेक करना हो तो हम 400 का डिवाइड लगाएंगे, और अगर हमें सिर्फ जो सन दे रखा हो डायरेक्ट जैसे इस तरह से, तो हम किसका डिवाइड लगाएंगे, 4 का डिवाइड। तो इस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि, कि इसमें ये लीप ईयर है या नहीं। तो लीप ईयर में जो फरवरी होगी, लीप ईयर, लीप ईयर में फरवरी कितने दिन की होगी, 29 डेज की होगी। और सिंपल जो ईयर है, सिंपल ईयर में जो फरवरी है वो कितने डेज़ की होगी? ट्वेंटी एट डेज़ की। तो क्लियर हो गया आपको कि ट्वेंटी नाइन डेज़ फरवरी में कब होते हैं और ट्वेंटी एट डेज़ कब होते हैं। तो इस तरह इस वीडियो में हमने बात की किसकी? ईयर की। एक ईयर के बारे में हम बात कर रहे हैं कि भाई जो वन जो ईयर है उसमें जो मंथ्स होते हैं, टोटल जो मंथ्स होते हैं वो कितने होते हैं? ट्वेल्व होते हैं। वीक वीक होते हैं फिफ्टी टू वीक होते हैं और डेज जो है, डेज कितने होते हैं? थ्री सिक्सटी फाइव या थ्री सिक्सटी सिक्स डेज। ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो सिंपल ईयर है, सिंपल ईयर उसमें कितने होते हैं? थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं बेटा। और जो लीप ईयर है, लीप ईयर, लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। तो इस वीडियो में हमने यही बात की है कि मंथ कितने होते हैं? ट्वेल्व, वीक कितने होते हैं? फिफ्टी टू, डेज कितने होते हैं? थ्री सिक्सटी फाइव है थ्री सिक्सटी सिक्स। जो सिंपल ईयर है उसमें थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं और लीप ईयर है उसमें कितने होते हैं? थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। मतलब एक दिन का इसमें फ़र्क होता है। अब थोड़ा सा वीक के बारे में बता देते हैं कि वीक हम कैसे पता चला कि भाई फिफ्टी टू वीक होते हैं वन ईयर में। तो थ्री सिक्सटी फाइव को हम डिवाइड लगाएंगे सेवन का, तो सेवन से किया तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव हो गया वन, और ये सेवन टू जा कितना हो गया फोर्टीन। ये रिमाइंडर, ये ओड और इवन डेज के हम बताएंगे भाई ओड डेज ईयर में कैसे, हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो इसमें सेवन का डिवाइड करने से ये जो क्वेश्चन आया है वो कितना है? फिफ्टी टू। तो जो वन ईयर है उसमें कितने वीक्स होते हैं, वो कितने सप्ताह होते हैं बेटा? फिफ्टी टू होते हैं। और वन जो वीक है उसमें आपको पता है कितने डेज होते हैं? सेवन डेज होते हैं। तो आज की इस वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। आपको इस वीडियो में मैंने जो भी कैलेंडर से रिलेटेड बेसिक कंसेप्ट है वो सारे क्लियर करने की कोशिश की है और I think आपको अच्छे से समझ में आ गया है और समझ में आ गया है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा बेटा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा। नेक्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करेंगे, तो देखते रहिए मैथ्स फ्रेंड और तैयारी करते रहिए अपनी एग्जाम्स की। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।